जिलायुवा कॉंग्रस की महत्वपूर्ण बैठक जिला कॉंग्रस कार्याले पर आयोजित की गई जिसमें 13 होर 14 सितंबर को हुने वाली सामान्य ग्यान प्रतियोगिता को सफल बनाने वह उसके प्रचार प्रसार को लेकर जिम्मेदारिया वित्रत की गई बैठक की अध्यक् श्यतेंग मुकद्दम ने बताया कि उत्तर प्रदेश कॉंग्रस की प्रभारी आदर्निय प्रियंका गांधी वारा जी युवा प्रदेश अध्यक्षोंवीर यादव जी को प्रतियोगिता को सफल बनाने की जिम्मेदारी दी है जिसके तहट उत्तर प्रदेश के हर जिले को 500 पंजीकरन का लक्ष दिया गया है मुकद्दम ने कहा कि आज हमने विधान सभा स्थर पर पंजीकरन की जिम्मेदारी दी है इस प्रतियोगिता में बहुत आकरशक पुरुसकार दिये जाने है और जिसमें लब्टॉप मोबाइल टेबलेट साइकल वह अन्य सेकडो पु प्रतियोगिता का उद्देश ये है बच्चों को भारत के इतिहास वह देश की महान शक्सियत्यों को जानने उन्हें पहचानने का अबसर देना है इस प्रतियोगिता में 30 मिनिट में ओनलाइन के माध्यम से कुल 60 सवाल पूछे जाएंगे जो देश की धरोहरों और इतिहा व्लाइटी सामान ज्यान प्रतियोग्ता करा रही है पूरे प्रदेश, जिले की जिम्मेदारी यूज कॉंग्रेस पर रखी है और जिला यूबक कांग्रेस के अध्यक्र अपने मुकद्दम जी हैं यतिन मुकद्दम जी, तो निश्चित तोर पर इन्हों ने जब युवक कांग्रेस पर जिम्मेदारी प्रत्योक्ता कराने की रखी है तो उसी उद्देश को लेकर आगे बढ़ना चाह रही है कांग्रेस जिससे की सीधे इस प्रत्योक्ता के माध्यम से युवा वर्ग जोकी देश का भविश्य हैं आगे आने वाले भारत का नीव हैं और भारत के विकास में जिनकी भागेदारी है उनको कंग्रेस की नीतियों से कॉंग्रेस के सिद्धान्तों से कॉंग्रेस के मंच से जनता की सेवा करने के लिए जोड़ा जा रहा है 20 अगस्त से ये हमारी प्रतोगिता जो भारतिय राष्टिय कांग्रेस द्वारा की जाने वाली है उसके राइश्टेशन सुरू हो चुके हैं कल से परसों से और अब ये 13 सितंबर और 14 सितंबर को ओन लाइन माद्यम से प्रतोगिता हमारी जो पिछले साल भी आपको पता होगा कि रखी गई थी बी ऐसे कॉलेज में समान निग्यान ने प्रतोगिता राजिब जी की जैनती की उपलच्छ में ये हमारी प्रत्तों किताब 13 और 14 सितंबर को रखी गई है इसके माध्यम से हमारा उद्देश ही है भारती राश्टी कांगरेस का कि सभी बाल्लियों को 16 साल से और 22 साल के बाल्लियों इसमें प्रतिवाग ले सकते हैं